दोस्तों, अगर आप भी किसी भी कंपनी की सिम चलाते हैं, जियो, एयरटेल, वी आई, B S N L या किसी भी दूसरी कंपनी की सिम अगर आप चलाते हैं तो आपके लिए यह जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है कि गवर्नमेंट की तरफ से हाल ही में एक नया रूल लागू किया गया है, जिसके चलते सभी यूज़रों की सिम बंद की जा सकती है। जी हाँ, आपकी किसी भी कंपनी की सिम कभी भी बंद हो सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से हाल ही में एक नया रूल लागू किया गया है, जिसका उल्लंघन करने पर, ना फॉलो करने पर आपकी सिम कम्प्लीटली बंद करा दी जाएगी। वो ना वो आपकी री इशू हो पाएगी, ना ही आप उसे दोबारा से एक्टिवेट करा पाएंगे। अब बात कर लेते हैं ये रूल क्या है और आपकी सिम क्यों बंद हो सकती है। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, गवर्नमेंट की तरफ से हाल ही में एक नया रूल लागू किया गया है, जिसके चलते सिर्फ एक यूज़र को यानी कि सिर्फ एक ऑपरेटर का नौ सिम लेना ही अलाउ किया गया है। अगर आपके पास नौ से ज़्यादा सिम किसी भी ऑपरेटर के हैं, वो सिम आपके बंद कर दिए जाएंगे।
इतना
ही नहीं, जो आपके बाकी नौ नंबर हैं उनको भी आपको दोबारा से Reverify कराना होगा, यानी कि आपको अपने आधार कार्ड के माध्यम से अपने बाकी सभी नौ नंबर को वेरिफिकेशन कराना ज़रूरी हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि आप अपने नंबर को Reverify किस तरीके से कराएंगे, तो आपकी जानकारी के लिए बताता चलता हूँ, आप इसे दो माध्यमों से करा पाएंगे। एक होगा ऑन ऑफलाइन पोर्टल, यानी कि जितने भी आपके नियर बाय रिटेलर होंगे वो इस प्रोसेस को करेंगे। दूसरा होगा ऑनलाइन पोर्टल, यानी कि कि एक वेबसाइट पर आपको रिडायरेक्ट किया जाएगा, जहां पर आपको अपने आधार कार्ड, मोबाइल नंबर के ओटीपी से अपने नंबर को वेरीफाई कराना होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि आपके पास कितने नंबर हैं, किस तरीके से पता चलेगा, तो इसके ऊपर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया है, जहां पर आप अपने नंबर को ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कि आपके पास कितने मोबाइल नंबर हैं। डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिलेगा, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वो वीडियो जाकर देख लीजिएगा। जल्द ही ये रूल पूरे इंडिया में लागू होने जा रहा है। जैसे ही रीवेरिफिकेशन की प्रोसेस स्टार्ट होगी, आपको इस चैनल के माध्यम से वीडियो मिल जाएगा और अपडेट भी मिल जाएगा। तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, साथ ही साथ घंटे के बटन को भी दबा के रखिए। जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा, मैं वीडियो डालूंगा तो आपको उसका डायरेक्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बस आज की वीडियो में मुझे आपको यही बताना था। कोई अगर मन में सवाल रह गया हो तो comment सेक्शन में पूछ लीजिएगा। इस वीडियो को जाते जाते एक लाइक कर दीजिएगा, जिससे मुझे बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है।